असलाम अलाइकों और जो पॉइंट में खुशामदीद आज के इस वीडियो में मेरे पास मौजूद है ओनर 8C पशली वीडियो में हमने इसकी अन्बॉकसिंग की थी और आज के इस वीडियो में हम इसकी डिटेल स्पेसिफिकेशन पर बात करेंगे और आपके साथ इसका रि जो डिस्प्ले है वो 6.26 इंचिस का है राउन ओफ कुंदो 6.3 इंचिस है 6.3 इंचिस के परफेक्ट डिस्प्ले के साथ आपको मिलती है 720-1520 पिक्जल्स की बेहतरीन रिजलूशन और अगर इसके हम डिस्प्ले की टेक्नॉलोजी की बात करें तो इसका IPS LCD 4.1 Oreo है इसका जो CPU है वो Octa-Core है उसके मजीद स्पस्फिकेशन में आप लोग के साथ शेयर करती हो 4.18 GHz काडियो 250 गोल्ड प्लस 4 x 1.8 GHz काडियो 250 सिल्वर है जैसे कि आपको पहली भी बता चुकी हूँ इसकी अंबॉक्सिंग वीडियो में कि इसको चिपसेट है वो खु GPU Adreno 506 है अब आध हैं फॉन की मेमरी पर आजज़ फॉन लेते हुए जो फॉन की स्पेसिक चीज़े होती है हमारे माइंड में उसमें से एक उसकी मेमरी भी है तो बात करते हैं इस फॉन की मेमरी की हमारे पर जो फॉन है उसकी मेमरी 32 GB उसके बिल्ट-इन मेमरी है और 3 GB की इसके इलावा आपको यह phone 64GB के built-in memory के साथ भी available है इसके इलावा आप अपने phone की memory को microSD card के जरीए 256GB तक enhance भी कर सकते हैं और आपको microSD card के लिए dedicated slot मिलता है यानि कि इसके SIM का hybrid structure नहीं है अब आते हैं इसके camera पर phone का जो main camera है यानि कि इसका back camera वो dual camera system है उसमें से इसका एक camera 13MP का है और इसका दूसरा camera है वो 2MP का है जो कि आपको depth sensor भी provide करता है इसके साथ आपको यहाँ पे इसकी LED flash भी मिलती है और इसके जो video है वो आपको 1080 pixels की मिलती है अब जरा बात करते हैं phone के front camera की phone का front camera है वो 8MP का है और phone का front camera भी आपको 1080 pixels की video resolution प्रोवाइब करता है तो इसके camera में जो आपको इसके features मिलते हैं इसमें आपको इसका aperture set करने का भी mode आपको मिलता है इसके लाब आपको आपको portrait mode मिलता है अपने AI mode को active करके पनी normal picture में ले सकते हैं आपको वीडियो है वीडियो के साथ ही आपको more का option मिलता है तो more के option में जाएं तो आपको यहाँ परो एफेक्ट, panorama effect, AR lens, HDR, filters, watermark यह सब options मिलते हैं इसके filters में जाएं तो आप देख सकते हैं कि काफ़सार filters आपको मिलते हैं जो इसके AI camera का result येकिनन बहतरीन है अब आते हैं फॉन की connectivity की तरफ हर फॉन की तरह इस फॉन में भी आपको Wi-Fi, Wi-Fi Direct, Hotspot इसके लाबा Bluetooth, GPS, Micro USB system और आपको आपका GPRS भी मिलता है और आपको आपका data connection भी मिलता है फॉन के कुछ features की बात करें अब सबस्पहले इसके sensors पर आते हैं इस फॉन में आपको accelerometer, compass, fingerprint, rear mounted fingerprint sensor, proximity sensor मिलता है इसका जो audio jack है, 3.5 mmS का audio jack है और ये एक speaker phone है इसके extra features में active noise की cancellation है, dedicated mic के through और आपको इसमें document viewer भी मिलता है अगर अब आप settings में जाएं, इसके display की settings में आपको एक और option मिलता है जो कि इसकी notch को option है जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि यहां आपको इसकी specified notch नजर आ रही है अगर आपको यह पसंद नहीं है तो आप इसमें notch को गायब भी कर सकते हैं आपको फॉन के right side पे आपको volume buttons मिलते है और फॉन का power button मिलता है इसके के left side पर आपको आपको audio jack मिलता है और charging jack मिलता है और इसके आप तर साइट पर देखें तो यहां पे आपको इसका hands-free का jack मिलता है तो अब आते हैं फॉन की battery के उपर फॉन की बैटरी है उसकी capacity 4000 mAh की है और इसकी बैटरी ली आयन नॉन रिमुवेबल बैटरी है तो यह थी Honor 8C की specifications उमीद करती हूँ आपको इसकी specifications पसंद आई होंगी और अब आखिर में बात कर लेते हैं फॉन की price की इस phone की प्राइस है वो 26,499 रुपीज है जो के almost 26,500 रुपीज मनती है तो यह थी Honor 8C की specifications उमीद करती हूँ आपको Honor 8C पसंद आया होगा मजीद इस तरह से टेक्नॉलोजी से रिलेटिज वीडियो देखने के लिए देखते रहिए और दुपॉइंट